भजन सहिता 51, एक से नौ तक, हे परमेश्वर, अपनी करुना के अनुसार मुझ पर अनुग्रह कर, अपनी बड़ी दया के अनुसार मेरे अपराधों को मिटा दे. मुझे भली भाती धोकर मेरा अधर्म दूर कर, और मेरा पाप छुड़ा कर मुझे शुधकर. मैं तो अपने के साथ उत्पन हुआ, और पाप के साथ अपनी माता के गर्ब में पढ़ा. देख, तू हृदय की सच्चाई से प्रसन होता है, और मेरे मनही में ज्यान सिखाएगा. जूफा से मुझे शुधकर, तो मैं पवित्रा हो जाओंगा, मुझे धो, और मैं हिमसे भी अधिक श्व लगे, और उसकी आँखें ढाक कर उससे पूछा, भविश्यद्वानी करके बता की तुझे किसने मारा. और उन्होंने बहुत सी और भी निंदा की बातें उसके विरोध में कहीं. जब दिन हुआ तो लोगों के पुर्निये और प्रधान याजक और शास्त्री इकठे हुए और उसे अपनी महासभा में लाकर पूछा, यदी तू मसी है, तो हमसे कह दे. उसने उनसे कहा, यदी मैं तुमसे कहूं, तो प्रतीती ना करोगे, और यदी पूछूं, तो उत्तर ना दोगे. परन्तु अपसे मनुष्य का पुत्र सर्वशक्तिमान परमेश्वर की दाहिन तक, तब सारी सभा उठकर उसे पिलातुस के पास ले गई. वे यह कहकर उस पर दोश लगाने लगे, हमने इसे लोगों को बहकाते, और कैसर को कर देने से मना करते, और अपने आपको मसीह, राजा कहते हुए सुना है. पिलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहुदियों पिलातुस ने पूछा, क्या यह मनुष्य गलीली है? और यह जानकर कि वह हेरोदेश की रियासत का है, उसे हेरोदेश के पास भेज दिया, क्योंकि उन दिनों में वह भी यरुशलेम में था. हेरोदेश यीशु को देख कर बहुत ही प्रसन हुआ, क्योंकि वह बहुत दिन से उस पर दोश लगाते रहे. तब हेरोदेश ने अपने सिपाहियों के साथ उसका अपमान करके ठट्टों में उढ़ाया, और भरकईला वस्त्र पहिना कर उसे पिलातुस के पास लोटा दिया. उसी दिन पिलातुस और हेरोदेश मित्र हो गए, इसके पहले वे एक दूसर के बैरी थे. पिलातुस ने प्रधान याजकों और सरदारों और लोगों को बुला कर उनसे कहा, तुम इस मनुष्य को लोगों का बहकाने वाला ठहरा कर मेरे पास लाए हो, और देखो, मैंने तुम्हारे सामने उसकी जांच की, पर जिन बातों का तुम उस पर दोश लगा पिलातुस पर्व के समय उनके लिए एक बंदी को छोड़ने पर विवश था, तब सब मिलकर चिल्ला उठे, इसका काम तमाम कर और हमारे लिए बरब्बा को छोड़ दे, वह किसी बलवे के कारण जो नगर में हुआ था, और हत्या के कारण बंदी ग्रिह में डाला गया था पर पिलातुस ने यीशु को छोड़ने की इच्छा से लोगों को फिर समझाया, परंतु उन्होंने चिल्ला कर कहा, उसे क्रूस पर चड़ा, क्रूस पर, उसने तीसरी बार उनसे कहा, क्यों, उसने कौन सी बुराई की है, मैंने उसमें मृत्यु के दंड के योग्य कोई ब अनुश्य को जो बलवे और हत्या के कारण बंदी ग्रिह में डाला गया था, और जिसे वे मानते थे, छोड़ दिया, और यीशु को उनकी इच्छा के अनुसार सौंग दिया, यहोशु आठ एक से पैंतीस तक, तब यहोवा ने यहोशु से कहा, मत डर, और तेरा मन का कमर बांध कर सब योधाओं को साथ ले, और एपर चड़ाई कर, सुन, मैंने एके राजा को उसकी प्रजा और उसके नगर और देश समेत तेरे वश में किया है, और जैसा तुने यरी हो और उसके राजा से किया वैसा ही है और उसके राजा के साथ भी करना, केवल तुम सुनो, तुम उस नगर के पीछे की और घात लगाए बैठे रहना, नगर से बहुत दूर न जाना, और सब के सब तयार रहना, और मैं अपने सब साथियों समेत उस नगर के निकर जाओंगा, और जब वे पहले के समान हमारा सामना करने को निकलें, तब हम उनके आगे से भा जाते हैं, हमारा पीछा करेंगे, इस प्रकार हम उनके सामने से भाग कर उन्हें नगर से दूर निकाल ले जाएंगे, तब तुम घात में से उठकर नगर को अपना कर लेना, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा उसको तुम्हारे हाथ में कर देगा, और जब नगर क उस रात को लोगों के बीच ठिका रहा, यहोशू सबेरे उठा, और लोगों की गिंती लेकर इस्राइली व्रिध लोगों समेत लोगों के आगे-ागे एकी ओर चला, और उसके संग के सब योध्धा चड़ गए, और ए नगर के निकट पहुँचकर उसके सामने उत्तर की ओ को भी ठिकाने पर कर दिया, तब यहोशू उसी रात तराई के बीच गया, जब एके राजा ने यह देखा, तब वे फुर्ती करके सबेरे उठे, और राजा अपनी सारी प्रजा को लेकर इस्राइलियों के सामने उनसे लड़ने को निकल कर ठहराए हुए स्थान पर जो अर और ना एमें और ना बितल में कोई पुरुश रह गया, जो इस्राइलियों का पीछा करने को न गया हो, और उन्होंने नगर को खुला हुआ छोड़कर इस्राइलियों का पीछा किया, तब यहोवा ने यहोशू से कहा, अपने हाथ का बर्चा एकी ओर बढ़ा, क्योंकि मै उसे तेरे हाथ में दे दूंगा, और यहोशू ने अपने हाथ के बर्चे को नगर की ओर बढ़ाया, उसके हाथ बढ़ाते ही जो लोग घात में बैठे थे वे जटपट अपने स्थान से उठे, और दोड़कर नगर में प्रवेश किया और उसको ले लिया, और जटपट उ और उसका धुआ उट रहा है, तब घूमकर एके पुरुशों को मारने लगे, और उनका सामना करने को दूसरे भी नगर से निकल आए, इसलिए वे इसराइलियों के बीच में पढ़ गए, कुछ इसराइली तो उनके आगे, और कुछ उनके पीछे थे, अतह उन्होंने उनक यहां तक मार डाला की उनमें से न तो कोई बचने और ना भागने पाया, और एके राजा को वे जीवित पकड़ कर यहोशु के पास ले आए, जब इसराइली एके सब निवासियों को मैदान में, अर्थात उस जंगल में जहां उन्होंने उनका पीछा किया था घात कर चु क्योंकि जब तक यहोशु ने एके सब निवासियों का सत्यानाश न कर डाला तब तक उसने अपना हाथ, जिससे बर्चा बढ़ाया था, फिर न खीचा, यहोवा की उस आग्या के अनुसार जो उसने यहोशु को दी थी, इसराइलियों ने पशु आदी नगर की लूट कर ली, तब यहोशु ने एको फुनकवा दिया, और उसे सदा के लिए खंडहर कर दिया, वह आज तक उजार पड़ा है, और एके राजा को उसने सांज तक व्रिक्ष पर लटका रखा, और सूर्य डूपते डूपते यहोशु की आग्या से उसका शब व्रिक्ष पर से उत पत्थरों की एक वेदी बनवाई जिस पर औजार नहीं चलाया गया था, और उस पर उन्होंने यहोवा के लिए होमबली चड़ाए और मेलबली किये, उसी स्थान पर यहोशु ने इस्राइलियों के सामने उन पत्थरों के उपर मूसा की व्यवस था, जो उसने लिखी थी उसकी नकल कराए, और वे, क्या देशी क्या पर देशी, सारे इस्राइली अपने व्रिध लोगों, सर्दारों और न्यायों समेत यहोवा की वाचा का संदूक उठाने वाले लेविय याजकों के सामने उस संदूक के इधर उधर खड़े हुए, अर्थात आधे लोग तो ग ने आग्या दी थी, उनमें से कोई ऐसी बात नहीं रह गई जो यहोशु ने इस्राइल की सारी सभा, और स्त्रियों, और बाल बच्चों, और उनके साथ रहने वाले पर देशी लोगों के सामने भी पढ़कर न सुनाई, यह सुनकर हित्ती, एमोरी, कनानी, परिजजी, और यबूसी, जितने राजा यर्दन के इसपार पहाडी देश में और नीचे के देश में, और लबानोन के सामने के महासागर के तड़ पर रहते थे, वे एक मन होकर यहोशु और इस्राइलियों से लड़ने को इकटे हुए, जब गिबोन के निवासियों ने सुना कि यहो फूंदी लगी हुई रोटी ले ली, तब वे गिलगाल की छावनी में यहोशु के पास जाकर उससे और इस्राइली पुरुशों से कहने लगे, हम दूर देश से आए हैं, इसलिए अब तुम हमसे वाचा बांधो, इस्राइली पुरुशों ने उन हिब्वियों से कहा, क्य क्योंकि हमने यह सब सुना है, अर्थात उसकी कीर्टी और जो कुछ उसने मिस्र में किया, और जो कुछ उसने इमोरियों के दोनों राजाओं से किया जो यर्दन के उस पार रहते थे, अर्थात इश्बून के राजा सिहुन से, और बाशान के राजा ओग से जो अश्तारो जिस दिन हम तुम्हारे पास चलने को निकले उस दिन तो हमने अपने अपने घर से यह रोटी गरम और ताजी ली थी, परंतु अब देखो, यह सूप गई है और इसमें फफूंदी लग गई है। किया गम तुम्हारे यह सूप पहा है।